हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? आज अपन करने वाले हैं jnvst 2022 का पोस्टमार्टम। मतलब क्या, 2022 के पेपर को अपन analysis करेंगे। अब क्यों जरूरी है ये? क्योंकि अपने बड़े बुजुर्ग कह चुके हैं कि एग्जाम के लिए पढ़ने से पहले एग्जाम को पढ़ना जरूरी है। इसके क्या फायदे हैं? आपने देखा होगा कई बच्चे दिन रात पढ़ते रहते हैं लेकिन मार्क्स अच्छे नहीं ला पाते। क्यों? क्योंकि वो बस लगे हुए हैं भाई ये भी वो भी ये भी वो भी तैयारी करने के लिए। लेकिन जो स्मार्ट पर्सन है, जो स्मार्ट किड्स हैं आपके जैसे, वो क्या करते हैं, पहले पेपर का analysis देखते हैं कि भैया ये पेपर पिछले दस साल में कौन से टॉपिक से पूछ रहा है, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछ रहा है, कितने इजी, कितने मीडियम, कितने हार्ड क्वेश्चंस पूछ रहा है। तो उनको एक आइडिया होता है। जब वो अब, अब वो जब पढ़ने बैठते हैं, हाँ ये टॉपिक से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी है, इससे आने की कम है, तो उस तरीके से वो प्लान करके स्टडीज करते हैं और उनका स्कोर बहुत ही ज्यादा अच्छा जाता है। जब भी आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें तो पेपर के लिए पढ़ने से पहले पेपर को पढ़ना बहुत जरूरी है। और वही काम मैं यहां पर आपको आके कर रहा हूं, jnvst 2022 का पोस्टमार्टम। तो ये वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि आपके लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि आप एक स्मार्ट किड है। अब अगर मैं पहले Maths की बात करूं, पहले मैं आपकी Maths की बात कर रहा हूं, फिर मैं आपकी इंग्लिश और मेंटल एबिलिटी टेस्ट की बात करूंगा। तो Maths के टोटल 14 चैप्टर जो मैंने आपको AISSE Sainik School फौजी बैच में पढ़ाए थे, उन चैप्टर्स के हिसाब से मैंने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके 2022 के अलग-अलग किए हैं। अब क्या आप बोलोगे सर खाली ये बताओगे कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आए? ना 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 भैया, अभी वीडियो बाकी है, सब्र करो। अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चंस आए, कौन से टॉपिक के ऊपर आए, किस लेवल के आए, इजी आए, मीडियम आए, हार्ड आए, कौन से टॉपिक को आपको सबसे ज्यादा फोकस करना है, कौन से टॉपिक को आपको बिल्कुल भी फोकस नहीं करना है। तो ये सारी बातें तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम आपका बहुत सबसे बड़ा चैप्टर है, यस और नो, यस और नो। तो नंबर सिस्टम जो है आपका पूरे Maths का सबसे बड़ा चैप्टर है, जिसमें से आए हैं दो क्वेश्चन, और ये दो क्वेश्चन किसके ऊपर है ये मैं आपको अभी आगे बताऊंगा नेक्स्ट स्लाइड में। एचसीएफ एलसीएम से आए आपके चार क्वेश्चन, है ना, चार क्वेश्चन आपके एचसीएफ एंड एलसीएम से आए हैं, और ये किस टाइप से आए हैं वो भी मैं आपको अभी आगे बताऊंगा। फ्रैक्शन से तीन सवाल आए हैं, स्क्वायर, क्यूब, क्यूब रूट से जीरो, मतलब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कहीं काम नहीं आया, मतलब सिंप्लीफिकेशन में भी कहीं अंडर रूट, स्क्वायर रूट कुछ भी नहीं था। तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कैसे भी स्क्वायर और स्क्वायर रूट से एक भी क्वेश्चन नहीं आए हैं। इनफैक्ट मैं 2019 से 22 की बात करूं तो मुश्किल से एक क्वेश्चन 2019 से 22 तक में आया है, वो भी बहुत ईजी, अंडर रूट 125 कहीं ऐसे अंदर में आ गया हो, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आया है। No direct question from 2019 to 2022। Simplification भाई हद इजी, हद इजी, डायरेक्ट जो मैंने आपको मॉड्यूल में पढ़ाया ना AISSE के, उस तरीके से सिंप्लीफिकेशन है। अलजेब्रा से एक क्वेश्चन आया है, वो भी मैं आपको बताऊंगा किस टाइप का क्वेश्चन आया है। एवरेज से एक भी क्वेश्चन नहीं, रेशियो प्रोपोर्शन से एक भी क्वेश्चन नहीं, रेशियो प्रोपोर्शन से तो मेरे को बहुत कम, 19 से लेके 22 तक में बहुत कम क्वेश्चंस मिले हैं। यूनिटरी मेथड एंड मोशन में भी आपका स्पीड, टाइम, डिस्टेंस ही फेवरेट है इनका Navodaya वालों का, उसी से हर साल क्वेश्चंस आए हैं। फिर प्रॉफिट लॉस एंड इंटरेस्ट में इन्होंने इंटरेस्ट के ऊपर ही क्वेश्चन दिए हैं जितने भी दिए हैं, परसेंटेज के ऊपर एक जैसे दो तीन क्वेश्चन हर साल आए हैं प्रॉफिट लॉस एंड इंटरेस्ट से, तो एक थोड़ा टफ रहता है और दो इजी होते हैं। टफ भी मैं क्यों बोल रहा हूं मैं ये आपको बताऊंगा आगे जाके। ज्योमेट्री से एक भी क्वेश्चन नहीं, ज्योमेट्री है ही नहीं। 2019 से लेकर के 2022 तक ज्योमेट्री का एक भी सवाल, ज्योमेट्री का एक भी सवाल नहीं आया है। 2019 से लेकर 22 तक ज्योमेट्री का डायरेक्ट इनडायरेक्ट कैसे भी एक भी सवाल नहीं आया है। एरिया पेरीमीटर वॉल्यूम में तीन सवाल हैं, तीनों के ऊपर, एक एरिया एक पेरीमीटर एक वॉल्यूम, इजी सवाल, इजी सवाल। एक थोड़ा आप बोल सकते हो कि थोड़ा कैलकुलेशन बेस्ड होता है, ये जो चैप्टर है इसमें कैलकुलेशंस होती हैं, प्रैक्टिस की जरूरत है कैलकुलेशन की। यूनिट मेजर एंड ग्राफ से जीरो, एक भी सवाल नहीं आए, और 19 से लेकर 22 तक इनमें कोई सवाल नहीं है। तो अब अगर मैं आपको बताऊं पूरे मैथ्स का एनालिसिस करके, इस पोस्टमार्टम तो अपन ने कर दिया, पोस्टमार्टम के बाद रिजल्ट बनाना पड़ता है ना कि भैया ये कैसा था, सुसाइड था कि खुद मरे हैं, क्या चीज से मरे हैं, हार्ट अटैक से, तो वो रिपोर्ट अपन को बनाना है। तो रिपोर्ट की बात ये कहती है कि आपको ज्योमेट्री बिल्कुल भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट कैसे भी क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं। स्क्वायर क्यूब क्यूब रूट्स में आपको ज्यादा कुछ प्रैक्टिस करने की आवश्यकता नहीं है। स्क्वायर स्क्वायर रूट और क्यूब रूट में आपको बस जो मैंने कॉमन आपको क्यूब रूट और स्क्वायर रूट बताए थे कि ये याद रखना, क्लासेस हैं, jnvst का कोर्स है भैया, रिवीजन बैच, उसमें सारी क्लासेस हैं, आप जाकर के देख सकते हो, है ना। और वहां पर अभी लाइव क्लासेस भी स्टार्ट हो रही है जिसमें मैं ये सारे चैप्टर आपको क्विक रिवीजन के साथ पढ़ाऊंगा, क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं। तो और वन नाइनटी फाइव रुपीज का कोर्स है, तो जाके अभी ऐप डाउनलोड कर सकते हो अगर आपने नहीं किया तो। चलो, तो square square root cube root में आपको अलग से ऐसा नहीं है कि 100-200 क्वेश्चन प्रैक्टिस करने की जरूरत है, बिल्कुल भी नहीं, कोई क्वेश्चंस नहीं आते हैं। हाँ, बट जो स्क्वायर रूट और क्यूब रूट की कुछ बेसिक चीजें हैं वो आपको याद होनी चाहिए। ओके, सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन से मैं अगर आपको बात बताऊं तो सिंप्लीफिकेशन बहुत इजी है। अगर आपने मेरी दी हुई मॉड्यूल की एक्सरसाइज 1 भी कर ली है तो आप jnvst 2022 का क्वेश्चन कर लोगे, वैसा ही उन्हीं में से आएगा क्वेश्चन, मैं आपको बोल सकता हूं, ठीक है। तो ओवरऑल अगर मैं आपको बताऊं, प्रॉफिट लॉस इंटरेस्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर साल दो तीन क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन इसमें से आए हैं, बेसिकली इंटरेस्ट के ऊपर आए हैं। और एक सवाल आता है हर साल, हर साल एक सवाल जो परसेंटेज के ऊपर होता है कि अगर इतना परसेंट प्लस में बेचा होता तो इतना प्रॉफिट होता, इतना परसेंट कम में बेचा होता तो इतना लॉस होता, तो बताओ सेलिंग प्राइस क्या था, कॉस्ट प्राइस क्या था। तो उसके लिए मैंने आपको शॉर्टकट फॉर्मुलेस दिए हैं माइंड मैप में। भाई बीस रुपए का माइंड मैप है ऐप में, कब जाके देखोगे, जाओ अभी डाउनलोड करो ऐप को और चेक करो उसको। बीस रुपए में आपके पूरे माइंड मैप दिए हुए हैं, क्या पढ़ना है क्या नहीं। ओके, तो ओवरऑल अगर मैं आपको इसकी और बात करूं, थोड़ा डिटेल में और अंदर जाके बात करूं, तो नंबर सिस्टम से जो आपके दो सवाल आए थे, पहला आया था डिविजिबिलिटी रूल के ऊपर। डिविजिबिलिटी रूल याद है ना, ज्यादा याद नहीं करना है, टू का, थ्री का, फाइव का मैंने बता रखा है, है ना, नाइन का और सिक्स का और टेन का। टेन का तो लास्ट में जीरो होना चाहिए। बस जो बेसिक मैंने बता दिया उससे इतना इतना सा भी आपको ज्यादा कहीं पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। डिविजिबिलिटी रूल के ऊपर एक सवाल आया था और टाइप्स ऑफ नंबर्स के ऊपर एक सवाल आया था। कई साल jnvst ने राउंड ऑफ के ऊपर पूछा है। मतलब कुल मिला के वैसे तो नंबर सिस्टम बहुत बड़ा चैप्टर है, बट सर क्या एग्जाम से पहले पूरा रिवाइज करने की जरूरत है? ना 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 ना, मैं पूरे छह साल का आपको जो analysis निकाल के दूंगा उसमें आपको बता दूंगा कि ये चार टॉपिक हैं जिनको आपको रिवाइज करके ही जाना है एग्जाम के एक दिन पहले, बाकी को आप छोड़ के भी जाओगे तब भी चलेगा। Are you getting my point? अब एचसीएफ एलसीएम बहुत इजी डायरेक्ट सवाल। अगर आपको ये मालूम है कि एचसीएफ होता क्या है, आपको ये मालूम है कि एलसीएम होता क्या है और एचसीएफ एलसीएम निकालते कैसे हैं, तो डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चंस आप देख रहे हो, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, कोई भी घुमा फिरा के नहीं, कोई भी वर्ड प्रॉब्लम में डायरेक्ट क्वेश्चंस आए हैं पिछले 2019 से 22 तक अगर आप देखोगे तो। और फैक्टराइजेशन पूछा है HCF and LCM, prime factorisation बता दो भैया, 60 का प्राइम फैक्टराइजेशन बता दो, मतलब भाई हद, इतना इजी, इतना इजी। फ्रैक्शन के सारे क्वेश्चन थे डेसिमल फ्रैक्शन के ऊपर, ये मैंने आपको साथ बता दिया। सिर्फ डेसिमल फ्रैक्शन, जैसे मान लो zero point six, zero point six plus zero point zero six plus zero point zero zero six क्या होगा? तो जितने भी तीन के तीन सवाल कितने आए थे फ्रैक्शन से, फ्रैक्शन से तीन सवाल आए थे, तीनों के तीनों सवाल आपके थे डेसिमल फ्रैक्शन के ऊपर कि ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, काउंट करो, करेक्ट करो, कन्वर्ट करो, मिक्स्ड को इंप्रॉपर में, इंप्रॉपर को मिक्स्ड में कन्वर्ट करो, बस, और कुछ भी नहीं था फ्रैक्शन से। सिंप्लीफिकेशन के डायरेक्ट थे लाइक मॉड्यूल, जैसे मैंने आपको मॉड्यूल में दिए हैं direct question, simple simple, two plus one by this plus this, this by this into this by this, क्या होगा, एकदम सिंपल। मतलब अगर मैं आपको बताऊं नंबर सिस्टम में आपको टेस्ट ऑफ डिविजिबिलिटी का अच्छा से Practice करना है, टाइप्स ऑफ नंबर तो हल्का सा भी पढ़ोगे तो हो जाएगा क्योंकि इजी आया था। एचसीएफ एलसीएम आपको बस पता होना चाहिए सारी चीजें, हल्की Practice भी करोगे तो चलेगा, फ्रैक्शन हल्की Practice भी करोगे चलेगा, सिंप्लीफिकेशन हल्की Practice भी करोगे तो चलेगा। Based on division and distribution of quantity, algebra, ये आपको Practice करने की जरूरत है क्योंकि यहां पर थोड़ा सा न्यूमेरिकल आ जाता है। ध्यान से सुनना सभी कोई। अलजेब्रा में क्या बोल देगा, जैसे मान लो मैं बोलूं, ध्यान से सुनना कैडेट्स, मेरे पास एक लाख रुपए है, मेरे को दो लोगों को डिवाइड करना है टू इस टू थ्री के रेशियो में, तो बताओ इसको कितना मिलेगा उसको कितना मिलेगा। इस टाइप के क्वेश्चंस मैंने आपको बताया ना, बस ये Practice करना है। अलजेब्रा में ये आपको अच्छे से भर भर के Practice करना है। डिवीजन है ना, जब आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो किसी चीज को, आपके पास खुद थोड़ा पैसा है वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, मान लो किसी ए बोल देगा कि आ, राजू है, है ना, राजू के पास आ, क्या बोलते हैं 120 चॉकलेट्स हैं, अब उसको डिवाइड करना है, किसको किसको डिवाइड करना है, मोहन और सोहन को करना है, तो मोहन को कितना मिलेगा, सोहन को कितना मिलेगा, अगर दो टू इस टू थ्री के रेशियो में बट रहा है, फाइव इस टू सेवन के रेशियो में बट रहा है, बात समझ में आई? तो इस टाइप के क्वेश्चंस मैंने आपको कराए हैं और इस टाइप के क्वेश्चंस आपको अलजेब्रा में Practice करने पड़ेंगे, बिल्कुल, नहीं तो नहीं होगा भैया। जो जो बोल रहा हूं Practice करने, उनमें Practice लग जाओ। वैसे ये सारी चीजों की मैं लाइव Practice कराने वाला हूं ऐप में, कितने रुपए में? सिर्फ 195। जी हाँ, कान खोल के सुन लो, सच में ओनली 195 में ये जो चीजें मैं आपको बोल रहा हूं, इन चीजों का मैं लाइव आपको Practice कराने वाला हूं, 195 रुपीज ओनली। चलो now unitary method and motion में खाली मोशन से क्वेश्चन आए हैं। Speed equal to distance by time, याद है क्या cadets? Speed is equal to distance by time. अधिकतर जब भी आप jnvst का कोई भी पेपर उठा के देखोगे, यूनिटरी मेथड एंड मोशन में आपका इसी के ऊपर क्वेश्चंस आए हैं, speed equal to distance upon time. तो डायरेक्ट क्वेश्चंस हैं, लेकिन इसकी भी मैं बोलूँगा कि थोड़ी बहुत Practice कर लो, क्योंकि कई बार क्या बोल देता है 12 बजे आ, वो यहाँ पर था, है ना, ग्यारह उनचास में यहाँ पर था, बारह दस में यहाँ पर था, तो टाइम का कैलकुलेशन में कई बार लोग गलती कर देते हैं। इजी तो है, आपको भी मालूम है, मेरे को भी मालूम है, इजी तो है, लेकिन कई बार क्या होता है, कई बच्चे उसमें गलती कर देते हैं। तो वो टाइम देखना, प्रॉपर यूनिट डालना, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर, यहाँ पर आपको जो Practice करनी है, यहाँ पर आपको जो Practice करनी है वो करनी है यूनिट की। किसकी Practice करनी है यहाँ पर आपको? यूनिट की। याद रखना, लिखते जाओ, बता रहा हूं मैं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो मैं ये आपके लिए करके दे रहा हूं। पोस्टमार्टम पूरे पेपर का 2022 का किया हूं, 21 का भी करूंगा, है ना, आपका 20 का भी, 19 का भी, 18 का नहीं करूंगा क्योंकि 19 से आपके पैटर्न थोड़ा चेंज हो गया है, 18 तक का पैटर्न अलग था। तो 19, 20, 21, 22 ये चार साल के मैं आपको analysis पोस्टमार्टम करके दूंगा और इन चारों का एक साथ भी दूंगा कि देखो भाई कहां दिमाग लगाओ, किस तरीके से पढ़ाई करो, क्या रिवाइज करो और क्या पेपर आने वाला है। आप ये खुद खुद बताएंगे, मेरे, मेरे को भी बताने की जरूरत नहीं है, आप खुद बोल दोगे सर ये क्वेश्चन तो पक्का आएगा, ये तो नहीं आएगा, ये तो आएगा, ये तो नहीं आएगा। चलो प्रॉफिट लॉस एंड इंटरेस्ट में से इंटरेस्ट से आया दो सिंपल क्वेश्चन और एक परसेंटेज के ऊपर। देखो जो दो सिंपल क्वेश्चन है मैं क्या बोल रहा हूं, डायरेक्ट इंटरेस्ट दे देगा, प्रिंसिपल दे देगा, रेट दे देगा, टाइम पूछ लेगा, या टाइम दे देगा रेट पूछ लेगा, या वो दोनों दे देगा प्रिंसिपल पूछ लेगा, है ना। तो सिंपल दो तो सिंपल सवाल, बट एक सवाल किस टाइप के परसेंटेज वाले, अगर आपने Practice कर ली तो है इजी, लेकिन अगर Practice नहीं करी तो वो है टफ, क्योंकि वो टाइम टेकिंग भी है और थोड़ा लेंदी भी है। और एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है टाइम। टाइम से ज्यादा इंपॉर्टेंट और कुछ भी नहीं है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। तो अब आपको यहाँ पर क्या Practice करनी है बच्चा लोग, मैं आप लोगों को बता देता हूं, यहाँ पर ये जो परसेंटेज वाले क्वेश्चंस हैं इनकी Practice कर लो, कम से कम 10 से 20 क्वेश्चन ये परसेंटेज वाले आपको सॉल्व कर रहे हैं। मैं आपको बता दे रहा हूं पूरे Maths में कहां आपको Practice करनी है। डिविजिबिलिटी रूल वाले के ऊपर आपको Practice करनी है, एचसीएफ एलसीएम में हल्की सी कर लोगे चलेगा। अच्छे से जो करना है आपको अलजेब्रा में डिस्ट्रीब्यूशन वाला करना है, स्पीड टाइम में तो खाली यूनिट यूनिट के ऊपर Practice करनी है, यूनिट कन्वर्जन के ऊपर। और प्रॉफिट लॉस एंड इंटरेस्ट में जो परसेंटेज वाले क्वेश्चंस आते हैं ना कि इतना परसेंट बढ़ा के बेचा होता तो इतना प्रॉफिट होता, इतना परसेंट कम करके बेचा होता तो इतना लॉस होता, तो बताओ कॉस्ट प्राइस कितना है, सेलिंग प्राइस कितना है, इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको Practice करनी है। बताओ पूरा पोस्टमार्टम करके रिजल्ट भी निकाल के मैं आपको इसमें दे रहा हूं। एरिया पेरीमीटर एंड वॉल्यूम में एक क्वेश्चन आते हैं आपके फ्रॉम ईच वन, एरिया से एक, पेरीमीटर से एक, वॉल्यूम से एक। दो इजी होते हैं, एक डिफिकल्ट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि उसमें कैलकुलेशन होती है, डिफिकल्ट नहीं बोल सकते, कैलकुलेशन होती है। तो एरिया पेरीमीटर वॉल्यूम में आपको थोड़ा कैलकुलेशन मिलेगा। कैलकुलेशन की Practice तो भाई जितनी कर सकते हो करो, जितनी कर सकते हो बस, क्योंकि आपके पास समय है कम, सवाल है ज्यादा, 80 सवाल आपको सॉल्व करने हैं। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आपको फोकस करना है Practice में। और ये जानने के बाद अब अगर आप तैयारी करोगे ना भाई साहब, आपकी इस लेवल पे तैयारी होगी, इस लेवल पे, है ना।
तो ओवरऑल अगर मैं आपको Maths के बारे में बताऊं तो Maths इजी है, इंग्लिश तो बहुत ज्यादा इजी है, सिर्फ और सिर्फ चार पैसेज आते हैं इंग्लिश के इंग्लिश के बारे में अपन यहाँ पर वैसे ज्यादा बात नहीं करेंगे, बट मैं ये आपको बता दूं इंग्लिश में चार पैसेज आते हैं। अगर आपको बस ये मालूम है ना नाउन क्या होता है, प्रोनाउन क्या होता है, वर्ब क्या होता है, एडजेक्टिव क्या होता है, ये सारी चीजें आपको, आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच पता है, ए एन द कहाँ लगाते हैं, आर्टिकल कहाँ लगाते हैं, कंजक्शन क्या है, ये सारी चीजें अगर आपको पता है ना, इंग्लिश तो भाई बहुत ईजी जाने वाला है। सिनोनिम्स एंटोनिम्स वो मैंने आपको बताया है कौन कौन से आपको याद करना है, सर ने भी आपको बताया है, वो चीजें आपको ध्यान में रखनी है। है आपके कोर्सेज में है, ऐप में सारी चीजें हैं, आपको क्या पढ़नी है इंग्लिश में, क्या नहीं पढ़ना है। और इंग्लिश बहुत इजी आता है, ए I S S E से तो काफी इजी आता है इंग्लिश इसका, ओके। और मतलब अगर मैं आपको बताऊं ना कि इस साल 2022 का, 2022 का अगर मैं आपको बताऊं इंग्लिश का पेपर, तो चार आपके पैसेज थे अनसीन पैसेज, वो चारों के चारों अनसीन पैसेज ना मतलब डे टू डे लाइफ के ऊपर थे कि ये बंदर है, है ना, इस टाइप से, मतलब एकदम डे टू डे लाइफ के ऊपर कि वो सामान इतने का है, राशन का, इस टाइप से, मतलब जो आप डे टू डे लाइफ में सुनते हो ना वैसे। दूसरी बात क्या थी, इजी वर्ड्स, एक भी ऐसा वर्ड्स यूज नहीं किया गया था जो भाई आपको डिक्शनरी में देखना पड़े या गूगल में, मतलब जनरली जो कॉमन वर्ड्स होते हैं ना, जो अपने यूज होते हैं, वही सारे वर्ड्स यूज करे गए थे इंग्लिश में। तो आप लोग सोच सकते हो कि इंग्लिश का 2022 के जो आपके चार के चार पैसेजेस आए थे वो इजी थे, लैंग्वेज भी इजी थी और ज्यादा बड़े साइज के भी नहीं थे, छोटे छोटे साइज के थे, तो टाइम टेकिंग भी नहीं थे। तो एक तरीके से आप जैकपॉट बोल सकते हो, इंग्लिश आपके लिए जैकपॉट है। ओके, आ, अगर आप ए I S S C की तैयारी करे हो भाई, कैडेट्स हमारे जितने भी हैं यहाँ पर, तो jnvst आपको बहुत हवा लगने वाला है। दूसरी बात, ए I S S C में नंबर ऑफ सीट्स बहुत कम है, एक परसेंट से भी कम सीट्स हैं, लेकिन jnvst में बहुत ज्यादा सीट्स हैं, टोटल 600 से ज्यादा स्कूल्स हैं jnvst के राइट now. तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, टेंशन को कर दो टाटा बाय बाय, क्योंकि अब मैं और श्रेष्ठ सर आपकी हेल्प कर रहे हैं jnvst 2023 के लिए। 195 रुपीज में आपका कोर्स है, ये मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है। और किस तरीके से क्या पढ़ना है ये आपको इस वीडियो से क्लियर हो जाएगा। नाउ आईक्यू में मिक्स थे, इजी वेरी इजी, थोड़े से टफ है ना, वो डिपेंड कर सकता है पर्सन टू पर्सन, जिसने बहुत ज्यादा मेंटल एबिलिटी टेस्ट की Practice करी है, हो सकता है उसको सारे के सारे इजी लगते हो। तो आपको ये बात तो पता ही है, है ना, टोटल 40 क्वेश्चंस आपके होते हैं मेंटल एबिलिटी टेस्ट के, है ना, मैथ के, और आपके 20 क्वेश्चंस जो होते हैं वो होते हैं Maths के, जिसमें आपको बता दिया कि क्या क्या फोकस करना है ये 20 नंबर के लिए, फालतू कहीं फोकस करने की जरूरत नहीं है। जो मैंने बोला वहां पर आपको बहुत ज्यादा Practice की जरूरत है, जो जो चीजें मैंने आपको बताई है, ठीक है। और 20 क्वेश्चन हो गए Maths के, 40 क्वेश्चन हो गए आपके मैथ के, और आपके 20 क्वेश्चन होते हैं इंग्लिश के। इंग्लिश के जो 20 क्वेश्चन है ये तो चार पैराग्राफ अनसीन पैसेजेस आते हैं, अनसीन पैसेजेस जो आपको बहुत इजी लगते हैं, अनसीन पैसेजेस पढ़े फटाक से चारों में से एक एक आंसर टिक किए, बहुत आसानी से हो जाएगा। Maths में कहां फोकस करना है मैंने आपको बता दिया। अब आते हैं मैथ में, मेंटल एबिलिटी टेस्ट जो कि 40 क्वेश्चन आते हैं। चलो इनको भी मैंने आपके लिए डिवाइड कर दिया है। टोटल आप देखोगे वो पेपर में 10 टाइप के क्वेश्चन आते हैं, चार चार क्वेश्चन हर टाइप के, तो 40 क्वेश्चन हो गए।
दसों टाइप में क्या है, किसमें आपको ज्यादा प्रैक्टिस करनी है, किसमें आपको कम प्रैक्टिस करनी है, ये भी बताऊंगा इस वीडियो में। हो सकता है थोड़ा लंबा हो रहा हो, लेकिन इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए और कोई वीडियो नहीं होगा jnvst का पूरे इंटरनेट में, मैं आपको बता दे रहा हूं। चलो, तो mental ability test, mental ability test में सबसे पहले आता है सेलेक्ट द डिफरेंट वन। ज्यादा प्रैक्टिस की आवश्यकता नहीं है, मतलब कॉमन सेंस, अगर आपके पास कॉमन सेंस है ना भाई, थोड़ा सा भी कॉमन सेंस है तो आप ये कर सकते हो। आपको डिफरेंट बताना है तो आपको देखना है भैया एरो बाहर की तरफ, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ, बाहर की तरफ, सब में बाहर की तरफ है। अच्छा, सबसे बड़ा फिर छोटा होते जा रहा है, सबसे बड़ा फिर छोटा होते जा रहा है, अरे ये तो छोटा से बड़ा हो रहा है और ये बड़ा से छोटा, तो ये ऑड वन है, तो this one is the correct answer. बात समझ में आई? तो फाइंड द डिफरेंट वन, ये आप, मैं आपके पूरे पिछले साल के जब के भी क्वेश्चंस देखा ना, तो रिलेटिवली ये इजी था डिफरेंट वन बताना, क्योंकि इसमें ऐसे अलग से कोई वो नहीं था कि टेक्निक आपको पता होनी चाहिए। Common sense, only common sense. Mental ability test वैसे तो पूरा का पूरा कॉमन सेंस है, लेकिन कई कई चीजों में आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है, जैसे mirror image, A to Z letter के मिरर इमेज आपको प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। तो मैं बताऊंगा क्या प्रैक्टिस करना है, कहां सबसे ज्यादा फोकस करना है, कहां थोड़ा कम ढीलापन छोड़ दोगे तो भी काम चल जाएगा, है ना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो भाई प्लीज लाइक कर देना, है ना। हमारा Motivation ऐसे आसमान पहुंच जाता है। बाकी आपके लिए अलग-अलग तरीके से हम इस चैनल में लेके आते रहते हैं कि आपको मजा भी आए और आपको पढ़ाई में भी करने में मजा आए, जैसे कौन बनेगा करोड़पति, मेंटी क्विज और ये सारी चीजें हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। यस, तो मैं आपको यही बोलूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दोगे तो आपको हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, select the same one, exactly same, ये तो भाई बिल्कुल नहीं, बिल्कुल भी प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है भाई। अगर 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 इसके लिए भी अगर आपको नहीं बन रहा ना क्वेश्चन, तो फिर तो भाई शीशे के सामने जाना, खड़े होना और बोलना मैं ऐसा क्यों हूं, मैं ऐसा क्यों हूं, है ना, फिर तो भाई कुछ गड़बड़ है भाई। सेम बताना है, ऐसा डिट्टो कहाँ दिख रहा है, ऐसा डिट्टो यहाँ पर दिख रहा है क्या? नहीं, आ, ये सर्कल यहाँ चल, ये देखो यहाँ सर्कल है, यहाँ ट्रायंगल है, तो यहाँ सर्कल होना चाहिए, यहाँ ट्रायंगल, यहाँ सर्कल, यहाँ ट्रायंगल, ये रहा। मतलब एग्जैक्टली सेम कौन सा है देख के कंपेयर करना है। जैसे अगर मैं आपको बता दूं ये दो पेन है, दो पेंसिल है, क्या ये सेम है कि नहीं है? तो आप बोलोगे भैया दोनों पेंसिल सेम नहीं है, ये छिली हुई है, ये छिली हुई नहीं है, है ना। तो सेम कौन सा चीज है ये आपको बताना है। ये तीनों में से अगर मैं बोलूं कौन से सेम है, तो आप बोलोगे भैया हाँ ये दोनों जो छिले हुए हैं ये दोनों सेम है और ये अलग है। इन चारों में से कौन से दो सेम है? तो ये दोनों सेम है। वो तो देखना है, देखना है और बताना है। तो इसमें भी आपको उतनी ज्यादा प्रैक्टिस की आवश्यकता नहीं है। फाइंड द मिसिंग पार्ट, हाँ यहां पर आपको थोड़ी प्रैक्टिस कर सकते हो, थोड़ी प्रैक्टिस, एकदम थोड़ी सी प्रैक्टिस मैं बोलूंगा कर सकते हो। और हाँ आप इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, पास आओ, पास आओ। मेंटल एबिलिटी टेस्ट में कई सारे क्वेश्चन में अगर आप पहले ऑप्शन देख लोगे ना तो गड़बड़ हो जाएगी। ब्रह्मास्त्र दे रहा हूं, ब्रह्मास्त्र एकदम पावरफुल ब्रह्मास्त्र। क्या दे रहा हूं कि कई क्वेश्चन में जो मैं बता रहा हूं अभी आपको यहां पर जिस टाइप के क्वेश्चंस बता रहा हूं उन टाइप के क्वेश्चंस में आपको क्या करना है, उन टाइप के क्वेश्चंस में आपको पहले क्वेश्चन को कंप्लीट करना है फिर ऑप्शन देखना है।
भाई साहब कभी गलती नहीं होगी, सच बता रहा हूं, कभी गलती नहीं होगी। तो जैसे पहले ऑप्शन को छुपा लो, है ना, ऑप्शन को छुपा लो, इसको कंप्लीट करो, ऐसे गोला जा रहा है तो यहां पर गोला आएगा, common sense which is not so common. तो यहां पर गोला ऐसे आएगा, यहां पर इधर है, यहां पर इधर है, यहां पर इधर है, तो यहां पर इधर आएगा। तो अब देख लो ये ऐसा कहां पर है, आप बोलोगे सर ये रहा डी वाला, ये क्या हो गया, ठीक है, रिकॉर्डिंग हो रही है ना, हाँ हो रही है। चलो तो ये वाला बात समझ में आई, ये मेरा ब्रह्मास्त्र है जो हमेशा याद रखना कि ये वाले जब भी मिसिंग पार्ट वाला क्वेश्चन आएगा ना तो पहले ड्रॉ कर लेना पूरा, फिर ऑप्शन को देखना। अगर ऑप्शन को देख लोगे तो कंफ्यूजन हो जाएगा। पहले पहले आप क्वेश्चन को देख करके पूरा पार्ट निकाल लेना कि आगे वाला पार्ट क्या होगा, फिर ऑप्शन से मैच करना तुरंत हो जाएगा। तो हल्के से Practice की जरूरत है, उतनी ज्यादा Practice की जरूरत नहीं है इस टाइप के क्वेश्चन में। Find the fourth in the series, इसकी थोड़ी आपको Practice करने की जरूरत है कि किस किस टाइप से सीरीज बन सकती है, कितनी टाइप की सीरीज होती है। कुछ मैं आपको Practice करा दूंगा, कहां पर, ऐप में लाइव क्लासेस हो रही हैं जो अप्रैल एंड तक चलेगी। कितने रुपए में, सिर्फ 195। मैं बार बार ये बता रहा हूं क्योंकि मेरे को मालूम है, देखो 195 आप लोग 100 लोग भी ले लोगे तो 19,000 में मेरा कुछ नहीं होने वाला है। बात समझ में आ रही है? तो वो भी यहाँ पर इतने सारे खर्चे हैं, उतना तो आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल ही आ जाएगा भाई, इतना भयानक टाइप से सिस्टम आपका चल रहा है। तो मैं आपको क्या कह रहा हूं, ऐप का खर्चा अलग है, सब कुछ अलग है, तो उसमें हमारा कोई प्रॉफिट ही नहीं होने वाला, ना के बराबर चिल्लर मिलने वाली है, है ना। तो ये मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं ताकि आपका बेनिफिट हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो अपने सारे दोस्तों के साथ प्लीज शेयर करना, उससे हमारा जो है थोड़ा जो मेहनत है उसमें अपन को लगता है कि चलो भाई कुछ रिटर्न मिल गया, अगर आप लोग शेयर भी कर दोगे तो। ओके चलो, फोर्थ इन द सीरीज बताना है। तो देखो एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, तो आपको पता चल जाएगा भाई इसमें आनी है चार लाइन, तुरंत पता चल गया कितनी आनी है, एक दो तीन चार। अब देखो सबसे पहले वाले में ऊपर एरो है, फिर सबसे पहले वाले में नीचे हो गया, फिर ऊपर हो गया, तो अब किसमें आएगा, नीचे, फिर अल्टरनेट है, यहाँ नीचे तो ऊपर, यहाँ ऊपर नीचे ऊपर, तो नीचे ऊपर नीचे ऊपर। पहले ड्रॉ करो, इसमें Practice की जरूरत है, इसमें Practice की जरूरत है, मैं बोलूंगा आपको, है, है ना, इसमें आपको Practice की जरूरत है। और क्योंकि ये, ये एक टाइप की सीरीज हो गई, ऐसे बहुत टाइप की सीरीज हो सकती हैं, तो कितने टाइप की सीरीज है अलग अलग, ये Practice की आवश्यकता है। ये दोनों तो भाई बिल्कुल कॉमन सेंस चाहिए, Practice की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, एकदम हल्की मोटी। और ये थोड़ी हल्की Practice की, इसमें अच्छी Practice की जरूरत है आपको थोड़ी सी, ठीक है, पहचानना कि क्या जा रहा है सीरीज, हम नेक्स्ट क्या आएगा, तो उस टाइप से आपको यहां पर जरूरत है। Are you getting my point? और यहां पर भी वो बात याद रखना कि पहले खुद देख के बना लेना, फिर ऑप्शंस देखना, तो कंफ्यूजन नहीं होगा। ब्रह्मास्त्र दे रहा हूं, ब्रह्मास्त्र।
रिलेशनशिप क्वेश्चन फाइंड करना है कि अगर ये इससे रिलेटेड है तो इसके रिलेटेड क्या होगा, सेम रिलेशन जो इन दोनों का रिश्ता है वही यहाँ दोनों में रिश्ता आएगा। जैसे प्रोपोर्शनैलिटी बताया था ना कि this is to this is proportional to this is to this, मतलब जो यहाँ रिश्ता है, जो रेशियो है वही रेशियो यहाँ होगा, दोनों का रेशियो इक्वल होगा। तो इसका मतलब भी है कि जो रिश्ता यहाँ है वही रिश्ता यहाँ होगा। तो पहले आपको देखना है यहाँ क्या रिश्ता है, मिरर इमेज का। मिरर इमेज आपको Practice करनी है, ये आपको Practice करना है। ये भाई तीन चार टिक मार दिया हूं मैं, तो ये आपको Practice करना है, बहुत अच्छे से Practice करना है। इस बात की आप ध्यान रखना कि यहाँ रिश्ता पहले सोचना है कि क्या रिश्ता होगा, फिर उसको यहाँ पर अप्लाई करना है। तो आप सोच लो कि जो मैं बता रहा हूँ जिनमें नहीं जरूरत है, ये आप तुरंत टिक करोगे, तुरंत देख देख के धड़ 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 धड़, जो टाइम लगेगा वो आपको यहाँ पर लगेगा थोड़ा। इनमें भी इजी आते हैं, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि इजी नहीं आते, लेकिन इजी मिक्स हार्ड सब मिक्स आते हैं। Are you getting my point? तो यहाँ पर आपने रिश्ता देखा कि यहाँ पर क्या रिश्ता है, मिरर इमेज। देखो इसको ऐसे उल्टा कर दिया ना, तो यहाँ पर भी क्या होगा, उल्टा होगा। तो एम ए एन, तो ये हो जाएगा एन ए एम। कुछ कुछ लेटर्स हैं, है ना। मिरर इमेज, मिरर इमेज में क्या Practice करनी है मैं आपको बताऊंगा क्या Practice करनी है। ये वीडियो मैं चाहता हूं आपके लिए सबसे बेनिफिशियल हो, मतलब पूरे इंटरनेट में, पूरे यूट्यूब में सबसे ज्यादा बेनिफिशियल वीडियो हो ये आपके लिए, है ना। अगर आप jnvst की तैयारी कर रहे हैं तो 2023 की। Complete the geometrical figure. Geometrical figure आपने क्या क्या पढ़े हैं, सर्कल, स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, तो वही बनेंगे। अब बताओ ये क्या बनेगा, ये सर्कल बनेगा? अरे भाई दो दो साइड दिए हुए हैं, और क्या बनेगा, स्क्वायर रेक्टेंगल बनेगा? नहीं, ये तो ट्रायंगल बनेगा, साफ साफ दिख रहा है, यहाँ एक लाइन आएगी, तो बना दो। ऑप्शंस मत देखना। मेंटल एबिलिटी टेस्ट को सॉल्व करने के लिए मैं आपको बता दे रहा हूं ब्रह्मास्त्र। ऑप्शन देखे और फंस गए, ऑप्शन नहीं देखना है। क्वेश्चन देख करके आपको खुद पहले आंसर निकालना है क्या होगा, फिर ऑप्शंस देख के बताना है कि अच्छा वो कौन सा है, टिक किए, आगे बढ़े, काम खत्म। समझ में आया? तो अब इसमें कंप्लीट करने के लिए भैया ये आपने ड्रॉ कर दिया, तो कैसा शेप बना, ये देखो ऐसा। अब ऑप्शन में देख लो कि ऐसा कौन सा शेप है, टिक मार दो, काम खत्म। इजी है, इसमें भी मैं बोलूंगा कि उतना ज्यादा Practice की जरूरत नहीं है। कंप्लीट द ज्योमेट्रिकल फिगर देखे और हो गया, देखे और हो गया, उतने ज्यादा Practice की जरूरत नहीं है। मिरर इमेज, इस टाइप के जो क्वेश्चंस आते हैं इसमें आपको Practice की जरूरत है। सबसे पहली बात, मेरी बात ध्यान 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 कर लो ये सब कोई, कि A B C D Z तक पूरा सबके मिरर इमेज देख लो। ए तो सिमेट्रिक होता है तो उसका मिरर इमेज वही होगा, बी का मिरर इमेज क्या हो जाएगा ये, सी का ये, डी का ये, ठीक है, ई का, इस तरीके से पूरे ए से लेके जेड तक मैं अलग से बना दूंगा उसका वीडियो भी, या जो आपका लाइव क्लासेस होता है उसमें मैं आपको ये करा दूंगा, पूरा का पूरा मैं ये करा दूंगा। ए से लेके जेड तक सबका मिरर इमेज आठ दस पंद्रह बार करके देख लो ताकि टाइम ना लगे। टाइम बचाना है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, क्या करना है, टाइम। मैं गारंटी दे सकता हूं आप सब पूरे चालीस के चालीस क्वेश्चन कर लोगे अगर मैं आपको अनलिमिटेड टाइम दे दूं, बट ऐसा नहीं है ना बाबा, आपको लिमिटेड टाइम मिल रहा है ना बाबा, तो उसमें आपको करना है सॉल्व। तो आपको Practice जरूरी है, तो मिरर इमेज की Practice कर लो। कई कॉमन चीजों की, ट्रायंगल का मिरर इमेज वैसे ही ट्रायंगल होगा, सर्कल का वही होगा, रेक्टेंगल का, किस टाइप से ऐसे अलग अलग फिगर्स की सोच सोच के सोच सोच के उनके मिरर इमेज की Practice कर लो। कुछ भी बना लो भाई, ये कैसे मिक्की माउस बना लो भाई, ये ऐसे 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 है ना, ऐसे भाई ऐसे बनता है ना कुछ, और इसका भाई मिरर इमेज निकाल दो, कैसा बनेगा, है ना, ऐसा इस टाइप से। बात समझ में आई? तो मिरर इमेज, कुछ भी ड्राइंग बना लो उसकी मिरर इमेज निकालो, कुछ भी ड्राइंग बना लो पलट जाएगी मिरर इमेज। यहां से मिरर इमेज मतलब मिरर मतलब कांच, शीशा में देखते हो ना तो पलट जाती है चीजें। शीशा में आप, आप यहां पर लिखो edu mansion लिखो और शीशे में देखो तो वो उल्टा दिखाई देगा। बात समझ में आई? तो उसी तरीके से कोई भी चीज को, तो ये Practice की जरूरत है भाई साहब। मैं यहाँ पर बोलूंगा आपको दो तीन बार कि ये Practice की आपको आवश्यकता है। बात समझ में आई? फिर अनफोल्ड द पेपर, इसमें भी मिरर इमेज ही काम आएगा, याद रखो इसमें भी मिरर इमेज ही काम आएगा। मान लो मैं आपको बोलूं कि भैया एक पेपर है, उसको मैंने ऐसे फोल्ड किया, फिर ऐसे फोल्ड किया और कुछ पंच कर दिया या कुछ काट दिया, अब मैं उसको अनफोल्ड करूंगा तो क्या होगा, सेम कॉपी पेस्ट हो जाएगा तीनों में, है ना। जैसे देखो इस पेपर को मैंने पहले ऐसे फोल्ड किया, फिर ऐसे फोल्ड किया, अब मैं इसके बाद अनफोल्ड करूंगा तो क्या डायग्राम बनेगा, अनफोल्ड करने के बाद क्या डायग्राम बनेगा भाई, मैं एक बार थोड़ा गायब हो जाऊं क्या, नहीं थोड़ा इधर आ जाता हूं, मैं थोड़ा इधर आ जाता हूँ। ये देखो अनफोल्ड करने के बाद क्या डायग्राम होगा, ये यहां पर ये जो था ये तो रहेगा ही, ये सेम यहां पर मिरर इमेज आ जाएगा। मिरर इमेज कैसे आ जाएगा, ये देखो, है ना, ऐसे आपने खोला मिरर इमेज, और जब ऐसे अपने नीचे खोला तो ऊपर वाले का मिरर इमेज आ जाएगा नीचे। तो यहां पर भी आपको सिर्फ मिरर इमेज ही करनी है और यहां पर उसका उल्टा। बात समझ में आई? तो अगर आपने मिरर इमेज की अच्छे से Practice कर ली है तो ये अनफोल्ड वाले क्वेश्चंस भी हो जाएंगे। ये भी मैं आपको इजी कैटेगरी में दे रहा हूं। हाँ, मिरर वाले में कई बार कंफ्यूजन हो जाता है, लेकिन ये अनफोल्ड वाले भी मैं आपको इजी कैटेगरी में दे रहा हूं अगर आपने मिरर इमेज अच्छे से कर लिया है तो। उसके बाद ये भाई इसमें Practice की ज्यादा आवश्यकता नहीं है, ये वाले क्वेश्चन में नाइन्थ टाइप वाले में क्यों और टेंथ वाले में भी। ये अगेन आपको अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड दिखाना है, आपका दिमाग चल रहा है कि नहीं चल रहा है। इसमें कोई आपको एकदम अलग से ऐसे हाँ अच्छा ये भी टेक्निक होती है, ये भी टेक्निक होती है, ऐसा कुछ जानने की आवश्यकता नहीं है। आपको पता नहीं इन कटआउट से क्या बना है भाई। यहां पर देखो, यहां तो एक दो तीन, ये भाई ये तो चार साइड का, चार साइड का तो एक भी नहीं है कुछ, काट दो। इसमें आपको ऑप्शंस देखना है, इसमें आपको ऑप्शंस देखना है। बाकी सारे टाइप्स में, पूरे नौ के नौ टाइप में पहले आपको क्वेश्चन देख के आंसर निकालना है, फिर ऑप्शन देखना है, लेकिन इसमें आपको ऑप्शन देखना है। भाई यहां पर देखो ये क्या है, एक दो तीन चार पांच छह, सबसे पहले तो काउंट कर लो, सबसे पहले काउंट कर लो छह, और यहाँ कितना दिया है चार, ना बाबा ना, ये भी नहीं होगा। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, भाई साहब आठ, यहाँ कितने दिए हैं चार, चार तो सिर्फ इसमें बनेंगे, एक दो तीन चार, देखो दो, दो पेंटागन और दो ट्रायंगल, तो बस इतना सिंपल है भाई ये। सबसे पहले तो काउंट करो, काउंट करके काट दो। मतलब यहाँ पर कितने फिगर हैं? चार। तो इन चारों को बना के मिला के अगर कुछ बनाओगे तो उसमें चार ही ना होंगे, तो काउंट कर लो चार कौन से हैं। तो सबसे पहला तो ये टेक्निक है बस। और फिर उसके बाद देख लो क्या क्या बन रहे हैं। दो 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 पेंटागन है और दो ट्रायंगल, दो ट्रायंगल और दो पेंटागन ए में है। तो इसकी कोई प्रैक्टिस की आवश्यकता है क्या? ना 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 भैया, दिमाग लगाओ और काम हो जाएगा। मिरर इमेज की प्रैक्टिस कर लेना बच्चा। Find the hidden figure, hidden figure बताना है ये कहां पर है, इन ऑप्शंस में से कहां पर ये है। तो भैया ये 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 पहला में तो है, दूसरे में ये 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 ऐसे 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 हो गया, नहीं है। ये टेढ़ा गया है, नहीं। ये सीधा गया है लेकिन यहां तक गया है, अपन को चाहिए था पूरा ऊपर तक, तो ये ऑप्शन है। बात समझ में आई? इजी है। तो पूरा मेंटल एबिलिटी टेस्ट के 40 क्वेश्चन 10 टाइप में आते हैं। उन 10 टाइप में भी आपको क्या प्रैक्टिस करनी है क्या नहीं करनी वो मैंने आपको बता दिया। तो आप लोग मेरे को कमेंट में जरूर बताना कि क्या ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल था या नहीं। और इस टाइप से अगर आपको पोस्टमार्टम पेपर का पोस्टमार्टम 2021 का, 2020 का, 2019 का भी चाहिए तो मुझे प्लीज कमेंट सेक्शन में ये बात आप बताना, है ना। और आपने क्या पूरा वीडियो देखा है कि नहीं ये भी मुझे जरूर बताना। जो लास्ट तक देखा होगा उसको ये बात पता होगी तो वो कमेंट जरूर करेगा। ओके, सो मेरे को इंतजार रहेगा आप लोगों के कमेंट्स का, मैं पर्सनली आपके कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा। ओके, तो बस। और मैथ्स में अगर मैं आपको बताऊं तो 17 क्वेश्चन इजी थे, एक मीडियम दो टफ। ये किन के हिसाब से बता रहा हूं? ये मैं AISSE के बच्चों के हिसाब से बता रहा हूं। अगर आप AISSE की तैयारी नहीं किए हैं तो हो सकता है इसमें 17 की जगह आपको 15 इजी लग रहे हो, दो, दो तीन मॉडरेट लग रहे हो और तीन चार हार्ड लग रहे हो। इससे ज्यादा अंतर नहीं आएगा। 15 क्वेश्चन तो बहुत ही ज्यादा इजी के हैं, इजी हैं। अगर आपने jnvst की तैयारी कहीं से भी करी है, मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि भाई सिर्फ मैं और सर ही अच्छा पढ़ाते हैं, और भी बहुत सारे टीचर हैं, बहुत सारे लोग मेहनत कर रहे हैं। मैं चाहूंगा कि भाई सब कोई ऐसे लगे रहे, जुड़े रहे, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे डेवलप हों। क्योंकि मैंने अभी देखा ना कोरोना के बाद बच्चे नाइन टेंथ में जो आ रहे हैं वो बहुत ही ज्यादा गधे हो गए हैं, मतलब उनको बेसिक नहीं आ रहा। मतलब मेरे को ऐसा लगता है मेरे क्लास फिफ्थ के बच्चे उनसे ज्यादा होशियार हैं। तो मैं चाहता हूं भाई कि एजुकेशन मिले, सबको मिले, बहुत अच्छी तरीके से मिले। और जितने टीचर यहाँ पर ऑनलाइन में अभी आप लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, सबके लिए हेड्स ऑफ, है ना। तो हम सब मिलके आपके लिए यही चाहते हैं कि आपके लिए कुछ बेटर हो, कुछ अच्छा हो। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप कहीं से भी अगर आपने तैयारी करी है तो आपको पंद्रह क्वेश्चन तो मैथ्स में इजी लगने ही वाले हैं। बीस में से पांच आपको मॉडरेट और हार्ड लग सकते हैं। Are you getting my point? कई बार क्या बच्चे को क्या लगता है, कई बार बच्चों को लगता है कि कैलकुलेशन बहुत ज्यादा है तो भी वो हार्ड है। ना बाबा ना बाबा ना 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 ना, वो इजी है, प्रैक्टिस करो, कैलकुलेशन की प्रैक्टिस करो। तो आई होप इस पूरे वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि मैथ्स में कहां आपको ज्यादा फोकस करना है, आईक्यू में कहां आपको ज्यादा फोकस करना है, इंग्लिश में आपको क्या पता होना चाहिए। और सबकी क्लासेस, लाइव क्लासेस मैं आपके लिए लेके आने वाला हूं। आपकी क्लासेस चालू हो चुकी हैं, लाइव क्लासेस ऐप में। मात्र 195 का कोर्स है jnvst का, अगर नहीं किया तो अभी कर सकते हो। ऐप तो डाउनलोड करके रखो, ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फिर मिलूंगा आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो Edu Mansion की क्लासेस। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।